नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2day Tech. Guys, VPN के बारे में मैंने आपको सभी जानकारी दे रखी है, क्या होता है VPN, कैसे आपको यूज करना है VPN, Free VPN क्या होता है, पेड VPN क्या होता है, कौन सा बेहतर होता है, और पूरा प्रोसेस आपको अपने सिस्टम में कनेक्ट करने का VPN के थ्रू और आपके मोबाइल में भी कनेक्ट करना बता रखा है। नहीं देखे हैं वीडियो तो डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा। लेकिन आज मैं आपको डेस्कटॉप में एक और तरीका बताने जा रहा हूँ। जैसे कई लोगों को अगर डेस्कटॉप में Free VPN का जो मैंने आपको तरीका बता रखा है अगर उससे दिक्कत होती है तो एक और तरीका में एक अल्टरनेट मेथड बता देता हूँ। ये भी Free VPN यूज करने का ही तरीका है। हालांकि अगर आप मुझसे सवाल पूछते हो कि क्या Free VPN सिक्योर है, तो मैं आपको जस्ट इतना ही कहूंगा, अगर आप ऑफिशियल या फिर प्रोफेशनल मेथड के लिए आप VPN यूज करना चाहते हैं तो ये रिकमेंड नहीं किया जाता कि आप Free VPN यूज करें। नॉर्मल चीज़ों के लिए आप यूज कर सकते हैं, लाइक आप अपनी आइडेंटिटी छुपाने के लिए या फिर अनएक्सेसिबल वेबसाइट्स को एक्सेस करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे भी आप देख सकते हैं मेरे बैकग्राउंड पे गूगल ओपन है। अगर मैं यहाँ पर टिकटॉक ओपन करूँ तो यहाँ पर टिकटॉक ओपन नहीं होता, एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, ठीक है। टिकटॉक ओपन इसके लिए नहीं होता क्योंकि इंडिया में टिकटॉक बैन है, लेकिन इंडिया से बाहर तो टिकटॉक चल सकता है ना। तो हमें टिकटॉक को एक्सेस करने के लिए या फिर और अदर जो वेबसाइट हैं जो इंडिया में एक्सेसिबल नहीं है या फिर ऐसा कंटेंट है जो एक्सेसिबल नहीं है, उसको एक्सेस करने के लिए हमें VPN का यूज़ लेना पड़ेगा, क्योंकि VPN हमें एक मास्क दे देता है हमारी शक्ल छुपाने के लिए, हमारी आइडेंटिटी छुपाने के लिए। तो कैसे चलिए बताते हैं। सेकंड जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ, तो ये जो दूसरा मेथड मैं आपको बता रहा हूँ ये मैं आपको बताऊंगा OpenVPN की हेल्प से। तो सबसे पहले आपको क्या है, OpenVPN क्लाइंट अपने सिस्टम में डाउनलोड कर लेना है। तो OpenVPN डाउनलोड आप यहाँ पे लिखेंगे, then OpenVPN यहाँ पे आएगा और कम्युनिटी डाउनलोड पे आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट OpenVPN की भी वेबसाइट पे आ जाते हैं लाइक this, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर आप OpenVPN की भी साइट पे आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको कम्युनिटी पे क्लिक करना है, then यहाँ पे डाउनलोड्स पे आएंगे तो यहाँ पे आपके पास कम्युनिटी डाउनलोड के ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं Windows 64 bit installer, ARM installer, 32 bit installer, सभी चीज़ें यहाँ पे आपको आ रही है, ठीक है। पुराने वर्जन नए वर्जन आप इंस्टॉल कर सकते हैं ईजिली। तो मैं सपोज 64 बिट का ये MSI installer यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड मैंने किया और डाउनलोड करने के बाद इस तरीके से जो MSI installer है मेरे पास आ गया है। इसको मैं डबल क्लिक करके रन कर लेता हूँ, क्योंकि हम यहाँ पे OpenVPN क्लाइंट का यूज़ करके फिर VPN use करेंगे। पिछला जो मेथड मैंने आपको बताया था, मैंने कोई यहाँ पे क्लाइंट यूज़ नहीं किया था, डायरेक्ट सर्वर जो कॉन्फ़िगरेशन है उसको अपने सिस्टम में असाइन करके फिर हमने डायरेक्ट VPN यूज़ किया था। तो हम यहाँ पे इस बार कोई भी, तो हम इस बार यहाँ पे OpenVPN का यूज़ ले रहे हैं और कैसे हम इसकी मदद से VPN के थ्रू कनेक्ट करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे अभी हम OpenVPN क्लोज कर देते हैं यहाँ पे, क्योंकि इंस्टॉल हो गया है। जैसे ही आप इस OpenVPN पर डबल क्लिक करेंगे तो ये क्या है, आपके नीचे क्विक लॉन्च बार में इस तरीके से आ जाएगा। आप देख सकते हैं एक पीसी यहाँ पे बना रहा है, उस पर लॉक बना रहा है, ठीक है। लेकिन ये अभी कनेक्टेड नहीं है क्योंकि ये सिर्फ व्हाइट आ रहा है। जब ये ग्रीन हो जाएगा तब ये कनेक्टेड होगा। कनेक्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो OpenVPN में हमें जो VPN सेटिंग्स हैं उनको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। उन कॉन्फ़िगर की जो फाइल है उसको इसमें इंपोर्ट करना पड़ेगा। वो हमें कहाँ से मिलेगी, तो वो मैंने आपको पहले भी एक वेबसाइट बताई थी, एक तो बताई थी मैंने VPN gate, ठीक है। अगर मैं गूगल पे जाऊँ और यहाँ पे VPN gate लिखूँ ठीक है, तो यहाँ पे आपको V P N gate dot net की एक वेबसाइट मिलती है जिस पे आपको तमाम सर्वर मिल जाते हैं, जिस पे आपको अलग-अलग कंपनीज के तमाम सर्वर यहाँ पे मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं, ठीक है, जापान, जापान के सर्वर है, यूनाइटेड स्टेट्स के, वियतनाम के, कोरिया के, कई कंपनियों के सर्वर है। तो इसका आप यूज़ ले सकते हैं। इसका यूज़ मैंने आपको पहले बता रखा है, इसलिए मैं आपको एक नई इसलिए मैं आपको यहाँ पे एक नया वेबसाइट यहाँ पे बता रहा हूँ जहाँ से आप कॉन्फ़िगरेशन फाइल यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो VPN बुक नाम से एक वेबसाइट है जिसको आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे VPN बुक यहाँ पे आ जाती है। ठीक है, जब आप इस वेबसाइट पे जाएंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, न्यूज़, और यहाँ पे OpenVPN का भी एक टैब आपको मिलेगा। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सर्वर कॉन्फ़िगरेशन फाइल आपको यहाँ पे डायरेक्ट मिलती है, जिसको आपको सिर्फ इनमें से कोई सी भी एक फाइल आपको डाउनलोड कर लेनी है। ठीक है, और नीचे यहाँ पे आपको ध्यान देना है, आपको यूज़र नेम और पासवर्ड दे रखा है, तो आपको इस यूज़र नेम और पासवर्ड का भी यूज़ लेना पड़ेगा। इसको आप कहीं लिख सकते हैं जिससे कि जब भी आप VPN कनेक्ट करेंगे तो आप इस यूज़र नेम और पासवर्ड का यूज़ करेंगे। तो सपोज मैं इनमें से किसी भी एक सर्वर बंडल को डाउनलोड कर लेता हूँ, सपोज इसको डाउनलोड कर लेते हैं। इस पर क्लिक किया मैंने, ठीक है, क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं नीचे डाउनलोड हो गई है zip file. Zip file download हुई है सीधा डाउनलोड फोल्डर में, तो मैं डाउनलोड फोल्डर से इसको ले आता हूँ डेस्कटॉप पे अपने इस तरीके से। ठीक है, ले आया। अब इसको आपको राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट करना है क्योंकि एक जिप फाइल है और इसको आप एक्सट्रैक्ट में यूज़ नहीं कर सकते। एक्सट्रैक्ट करा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार अलग-अलग पोर्ट के मेरे पास यहाँ पे VPN फाइल आई है। ठीक है, इनमें से आप किसी के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो इनमें से चलिए हम कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट कैसे करना है, ठीक है, यहाँ पे जैसे ही आप इसमें जैसे ही आपने OpenVPN GUI पे डबल क्लिक किया तो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे आपके पास नीचे क्विक लॉन्च में आ गया। इस पे जब आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास इंपोर्ट का ऑप्शन आएगा। मैंने पहले काफ़ी सारी प्रोफाइल से यहाँ पे कनेक्ट कर रखा है, इसलिए यहाँ पे मुझे वो नजर आ रही है। ठीक है, मैं इंपोर्ट पे क्लिक करूंगा और इंपोर्ट पे क्लिक करने के बाद इंपोर्ट फाइल पे क्लिक करूंगा। इंपोर्ट फाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम लोकेट करेंगे अपनी इन कॉन्फ़िगरेशन फाइल को जो अभी हमने डाउनलोड करी है। तो यहाँ पे डेस्कटॉप पे मेरे पास कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, डेस्कटॉप पे डबल क्लिक किया मैंने और इस फोल्डर में गया, अपने इस फोल्डर में जिसमें मेरे पास कॉन्फ़िगरेशन फाइल है। तो अलग-अलग फाइल है, इनमें से आपको कोई सी भी एक चूज कर लें, इनमें से आपको कोई सी भी एक चूज करनी है। जैसे सपोज मैं ये चूज करता हूँ VPN book C A triple two T C P double four three, इसको चूज किया, ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको वापस से क्विक लॉन्च पे जाना है और यहाँ पर आपके पास वो लिस्ट में आ जाएगा। मेरे पास तो काफ़ी सारे, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे अलग-अलग पोर्ट से कनेक्ट कर रखा है, इसलिए यहाँ पर मेरे पास काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं। आपको क्या है, हो सकता है आप फर्स्ट टाइम कनेक्ट करेंगे तो आपको एक ही मिलेगा। तो, तो आपको ये चेक करना है कि ठीक है आपने कौन सी सेटिंग अभी रिसेंटली इंपोर्ट करी है। तो जैसे सपोज मैंने ये T C P double four three वाली सेटिंग अभी अभी मैंने इंपोर्ट करी है, तो जस्ट मैं इसके थ्रू इस पे कनेक्ट पे क्लिक करूंगा। कनेक्ट पे जैसे ही मैंने क्लिक करा तो आप देख सकते हैं मुझसे यूज़र नेम और पासवर्ड हमसे मांग रहा है यहाँ पे। तो यूज़र नेम और पासवर्ड क्या कहता है हमारा, आप देख सकते हैं। तो यूज़र नेम तो हमारा VPN बुक, ठीक है, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, और पासवर्ड है हमारा, पासवर्ड कॉपी नहीं हो सकता, इसलिए आपको यहाँ पे फोर एफ एम जी सेवन फोर टू, ये यहाँ पे आपको लिखना है। आप चाहें तो उसको सेव कर सकते हैं जिससे कि बार बार आपको कनेक्ट ना करना पड़े। ओके पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक किया आपने, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कनेक्शन आपका बिल्ड हो गया। ठीक है, कनेक्शन बिल्ड हो गया। ये कैसे पता चलेगा, क्योंकि जब आप क्विक लॉन्च पे क्लिक करेंगे तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे OpenVPN आपका यहाँ पे कनेक्टेड लिखा आ रहा है। एक नया आईपी आपको असाइन हो गया है जो कि एक फेक आईपी है, एक प्रॉक्सी आईपी है। ओके, अब आप कैसे यूज़ करेंगे? अब जैसे सपोज मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि ठीक है टिकटॉक हमारे इंडिया में बैन है, तो क्या हम उसको अब यूज़ कर सकते हैं? तो जैसे ही चलिए अब मैं थोड़ा सर्च कर लेता हूँ। तो चलिए हम उसको सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किसी अलग कंट्री का यहाँ पर VPN हमने कनेक्ट किया है, इसलिए हमें इस तरीके से आ रहा है। तो जस्ट मैंने यहाँ पे गूगल पे सर्च किया, ह्यूमन इंटरफेरेंस दिखाने के लिए I am not a robot मैंने किया और यहाँ पे मोटरसाइकिल सेलेक्ट कर दी। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टिकटॉक अब एक्सेसिबल है और हम यहाँ पे यूज़ कर पा रहे हैं। लैंग्वेज यहाँ पे इंग्लिश की जगह फ्रेंच अभी सेलेक्ट है, तो लैंग्वेज को हम ब्राउजर से चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम VPN का यूज़ कर पाते हैं और अपने जो प्रॉक्सी सर्वर्स हैं उनका यूज़ ले पाते हैं ज्योग्राफिकल लोकेशन को पार करने के लिए या फिर अपनी आइडेंटिटी छुपाने के लिए। वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Buzz2day Tech और सीखते रहिए रोजाना कुछ नया। जय हिंद।